Hello my dear student, this is Sonu Kumar Pandey. Welcome again to my YouTube channel Maths Magic with Sonu sir. आज बहुत ही प्यारा क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं एसआई का, यानी ब्याज में कमी बराबर कमी, वृद्धि बराबर वृद्धि, या ब्याज का योगफल बराबर योगफल पर बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सब बन जाता है। चलिए देखिए, ब्याज का अर्थ क्या होता है? आर टी परसेंट होता है, यानी दर गुने समय परसेंट ब्याज होता है हम लोग का। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं, समझिएगा बड़े अच्छे ढंग से। एक राशि का साधारण ब्याज की किसी दर पर दो वर्ष के लिए निवेश किया गया, यदि यह निवेश तीन प्रतिशत अधिक ब्याज की दर पर किया जाता तो बहत्तर रुपये अधिक मिलते। यहाँ आपको बहत्तर रुपये ये अधिक मिले हैं, आप दर कितना अधिक किए हैं? तीन प्रतिशत। तो देखिए तीन प्रतिशत दर अधिक किए हैं, टाइम दो वर्ष है, तो देखिए आर गुने टी तीन दूनी छः परसेंट आपको ब्याज अधिक मिलता है, और रुपया में ब्याज कितना है? बहत्तर, यानी आर गुने टी का अर्थ होता है R T percent, that means उसका वैल्यू ब्याज के रूप में लेते हैं, तो अधिक मिलने का अर्थ है कितना इंक्रीज करेगा देख लेना है। तो तीन प्रतिशत रेट आप बढ़ाएंगे तो तीन प्रतिशत से दो वर्ष में छः परसेंट आपको ब्याज अधिक मिलेगा। क्वेश्चन कह रहा है बहत्तर रुपया अधिक मिला है, यानी छः परसेंट बराबर बहत्तर, तो एक परसेंट बराबर बहत्तर बटा छः गुना सौ करेंगे तो ये मिल, मूलधन मिल जाएगा। बारह छक बहत्तर, बारह गुना सौ, बारह सौ रुपया आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज जो भी क्वेश्चन देखना है यही है, ब्याज का योगफल, अंतर, वृद्धि, कमी पर क्वेश्चन होता है और ब्याज आर टी परसेंट से हम लोग समझ लेंगे। ब्याज पर धन देने वाले व्यक्तियों को ज्ञात हुआ कि उसके धन पर ब्याज की दर आठ परसेंट से सात पूर्णांक तीन बटा चार परसेंट गिरावट होने पर उसकी वार्षिक आय में इकसठ दशमलव पाँच जीरो की कमी हो गई। देखिए तो वार्षिक कमी हुई है, यानी समय एक वर्ष है, दर पहले आठ चल रहा था तो आठ गुने एक यानी आठ परसेंट हमको मिलता आर टी परसेंट, लेकिन दर में गिरावट यानी सात चौक अट्ठाईस तीन, ये इकतीस बटा चार परसेंट से एक साल में कितना मिलेगा, तो गुना जैसे यहाँ आठ दर था, एक साल था, तो आठ गुने एक, तो यहाँ इकतीस बटा चार परसेंट गुने एक करेंगे तो इकतीस बटा चार परसेंट आपका ये आर टी परसेंट है। ये सब मैं क्या कैलकुलेट किया हूँ, आर टी परसेंट। तो अब देखिए कह रहा है कि कमी हो रहा है, गिरावट हो रहा है, तो देखिए ये आठ था, इकतीस बटा चार है, तो घटा लेंगे तो आठ में से इकतीस बटा चार घटाएंगे तो देख सकते हैं ये आठ चौका बत्तीस, बत्तीस में से इकतीस गया, यानी एक बटा चार परसेंट की कमी हो रही है, यानी ब्याज में कमी आर टी परसेंट के अनुसार कितना, एक बटा चार परसेंट की, क्वेश्चन कह रहा है इकसठ पचास की, यानी एक बटा चार परसेंट बराबर इतना, तो अब यहाँ निकाल लेंगे, एक बटा चार गुने सौ कर देंगे। अब देखिए क्या है, यहाँ डायरेक्ट समझते हैं, दो, दो अंक के बाद डेसिमल है तो सौ नीचे उतरेगा तो सौ से सौ कट गया। अब देखिए यहाँ क्या करना है, ये चार ऊपर चला जाएगा, यानी इकसठ पचास गुने चार, यानी छः चौका चौबीस हज़ार हो गया, और ये पंद्रह चौका साठ, यानी आप देख सकते हैं छः सौ हुआ, यानी चौबीस हज़ार छः सौ आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखते हैं यहाँ पर समिता ने छः प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर कोई ऋण लिया, यह दर प्रतिवर्ष डेढ़ प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ जाता है तो तीन वर्ष की समाप्ति पर उसे इक्यासी नब्बे रुपये ब्याज के रूप में मिला। तो ऋण की राशि बताएं, यानी मूलधन बता देना है। तो इक्यासी नब्बे मिला हुआ है। अब देखिए छः से डेढ़ बढ़ गया रेट तो साढ़े सात हो गया। टाइम कितना, तीन वर्ष, यानी आर टी परसेंट आप निकालेंगे तो साढ़े सात गुने तीन करेंगे तो ये बाईस दशमलव पाँच परसेंट होगा। क्वेश्चन कह रहा है ब्याज मिला है इक्यासी नब्बे, तो दोनों बात बराबर होगा, ब्याज बराबर ब्याज। तो कहेंगे बाईस दशमलव पाँच परसेंट बराबर इक्यासी नब्बे, तो एक परसेंट बराबर इक्यासी नब्बे बटा बाईस दशमलव पाँच गुने सौ। देखिए डेसिमल हटाइएगा तो एक जीरो यहाँ ला दीजिए, यहाँ से देखिए पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ तो चालीस हो गया, यहाँ काटेंगे ननवा इक्यासी हो जाएगा यानी नौ सौ दस, तो नौ सौ दस गुने ये करेंगे तो छत्तीस हज़ार आपका चार सौ आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ध्यान रखना है यही आर टी परसेंट वाला कंसेप्ट यहाँ पर लगेगा। दो बराबर राशियाँ क्रमशः दो वर्ष और तीन वर्ष के लिए आठ प्रतिशत की साधारण ब्याज की दर पर उधार ली गई, ब्याज में अंतर छप्पन रुपये है। तो ब्याज में अंतर बराबर अंतर यानी आर टी परसेंट का अंतर लेना है। तो ध्यान से देखिए दो वर्ष दर तो एक आठ परसेंट है, तो दो वर्ष के लिए आठ परसेंट पे दीजिएगा तो आठ दूनी सोलह परसेंट, ठीक है। अगर तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट पे दीजिएगा तो आठ तेरी का चौबीस परसेंट, अंतर देखिए तो कितना है, तो चौबीस सोलह का अंतर है आठ परसेंट, और क्वेश्चन कह रहे छप्पन रुपये का अंतर है, तो ब्याज का अंतर बराबर अंतर कंसेप्ट हो गया छप्पन बटा आठ गुने सौ, आठ सते छप्पन, सात गुने सौ यानी सात सौ। कुछ और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रभात ने एक बैंक से कुछ राशि आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर उधार ली और उसने वही राशि बारह प्रतिशत की वार्षिक दर पर आशीष को उधार दे दी। तदनुसार बारह वर्षों के बाद उसे नौ सौ साठ रुपये का लाभ मिला, तो मूल राशि बताए। तो देखिए प्रभात ने क्या किया है, आठ परसेंट पे लिया बारह वर्षों के लिए, तो बारह आठ छियानवे परसेंट इसको ब्याज मिलना चाहिए, लेकिन वो क्या किया है, राशि लेकर आशीष को दे दिया है और दर आठ के जगह अपने लिए बारह परसेंट कर लिया है और बारह वर्ष के बाद ही हिसाब किताब हो रहा है, तो बारह बारह एक सौ चौवालीस परसेंट तो आशीष को मिल जाएगा। यानी प्रभात ने आशीष को यहाँ दिया है राशि, तो प्रभात को मिला छियानवे परसेंट और फिर आगे वाले को दे दिया तो उसको मिला एक सौ चौवालीस परसेंट। अब बताइए ये जो फायदा होगा यही ना ब्याज में अंतर, यानी धन बराबर ही है, यानी आप मेरे से ले लिए और आप किसी दूसरे को दे दिए और क्या किए उसी में रेट बढ़ा लिए, तो क्या होगा आपको आर टी परसेंट का फ़ायदा मिल जाएगा और वही ब्याज का फ़ायदा आपको लाभ मिलेगा। तो यहाँ देखिए छियानवे से एक सौ चौवालीस यानी आपको अड़तालीस परसेंट का फ़ायदा मिल गया। और क्वेश्चन कह रहा है नौ सौ साठ का फ़ायदा मिला हुआ है, यानी अड़तालीस परसेंट बराबर नौ सौ साठ, तो एक परसेंट बराबर नौ सौ साठ बटा अड़तालीस गुने सौ, तो अड़तालीस दूनी छियानवे रे बीस हो गया, बीस गुने सौ तो दो हज़ार आपका आंसर हो जाएगा। बात समझ चुके होंगे। यानी प्रभात ने एक बैंक से कुछ राशि आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से उधार ली और बारह परसेंट की दर पर आशीष को दे दिया, तो उसने लिया उधारा फिर दूसरे को दे दिया। समय बारह वर्ष ही है दोनों के लिए, तो एक का रेट है आठ और समय बारह, तो बारह आठ है छियानवे हो गया। एक का समय बारह है और रेट है बारह परसेंट, यानी बारह बारह एक सौ चौवालीस, इस बीच में उसको जो फायदा होगा वही ब्याज के रूप में फायदा जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति ने बराबर बराबर धनराशि छः प्रतिशत वार्षिक दर पर राम को आठ वर्ष के लिए तथा श्याम को दस वर्ष के लिए उधार दिया। दोनों से कुल लाभ जो है ब्याज के रूप में इक्कीस सौ साठ मिला है। तो देखिए कुल ब्याज इक्कीस सौ साठ है, तो कुल ब्याज यानी आर टी परसेंट दोनों का देखना होगा। तो दर तो छः परसेंट है, एक को आठ वर्ष के लिए, एक को दस परसेंट पे, तो छः परसेंट से आठ वर्ष में आठ छः का अड़तालीस परसेंट मिलेगा और यहाँ दस वर्ष में छः परसेंट से दस छः साठ परसेंट मिलेगा। तो अंतर होता था तो घटा लेते थे, योगफल है यानी टोटल ब्याज दिया है तो योग करके देखेंगे अड़तालीस साठ कितना हो गया, एक सौ आठ परसेंट हो गया, यानी एक सौ आठ परसेंट बराबर इक्कीस सौ साठ, तो एक परसेंट इक्कीस सौ साठ बटा एक सौ आठ गुना सौ करेंगे तो आपको मूलधन मिल जाएगा। एक सौ आठ दूनी दो सौ सोलह यानी बीस हो गया, बीस गुना सौ करेंगे तो इसका भी आंसर दो हज़ार आ जाएगा। तो आप बड़े अच्छे ढंग से समझ पा रहे हैं, कुछ और भी अच्छा अच्छा क्वेश्चन होगा जो ब्याज के योगफल पर हम लोग देखेंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कोई धनराशि पर ब्याज की दर प्रथम दो वर्षों के लिए चार प्रतिवर्ष, तदुपरांत चार वर्षों के लिए छः प्रतिवर्ष एवं छः वर्षों के बाद आठ प्रतिशत प्रति वर्ष है। यदि नौ वर्षों की पूरी अवधि के लिए उपचित सरल ब्याज ग्यारह सौ बीस रुपया है तो धनराशि बताएं। यानी दर समय अलग अलग है और टोटल आपको जो ब्याज है वो ग्यारह सौ बीस रुपया दिया हुआ है। देखिए दर और समय क्लियर है, यानी टोटल जितना समय और दर है उसका हिसाब करके आपको टोटल ब्याज निकालना होगा और ब्याज निकालने के लिए आर टी परसेंट का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन बनाने से पूर्व ही देख लीजिएगा, यदि नौ वर्षों की पूरी अवधि के लिए यानी नौ वर्ष का हिसाब करना है लेकिन अलग-अलग समय के लिए अलग-अलग दर है, तो आपको देखना होगा कितने वर्ष कौन सा दर चला, उसके अनुसार आर टी परसेंट आप फाइंड आउट करेंगे और टोटल योग कर लेंगे तो टोटल ब्याज मिल जाएगा जो कि ग्यारह सौ बीस के बराबर होगा। तो चलिए देखते हैं, प्रथम दो वर्षों के लिए चार परसेंट तो दो चौका आठ परसेंट हो गया। अब तदुपरांत चार वर्षों के लिए छः परसेंट तो छः चौका चौबीस परसेंट हो गया। अब ध्यान से देखिए, दो वर्ष हो गया, चार वर्ष हो गया, यानी छः वर्ष की घटना हो चुकी है और नौ वर्ष का ही हिसाब करना है। यानी क्वेश्चन अब कह रहा है छः वर्षों के बाद आठ परसेंट, यानी दर तो आठ परसेंट है, छः वर्ष के बाद दर लगाया आठ और नौ वर्ष में ले लेगा, यानी बीच का समय तीन वर्ष न बचा, यानी छः वर्ष के बाद इसको तीन वर्ष का समय मिला, जो रेट लगाया है आठ परसेंट यानी आठ तिरी का यहाँ चौबीस हो जाएगा। तो फिर देखें टोटल ब्याज क्या हुआ, चौबीस चौबीस अड़तालीस आठ छप्पन परसेंट, और आप कह रहे हैं ग्यारह सौ बीस, तो छप्पन परसेंट बराबर ग्यारह सौ बीस, तो एक परसेंट बराबर ग्यारह सौ बीस बटा छप्पन गुने सौ करेंगे मूलधन मिल जाएगा, छप्पन दूनी एक सौ बारह यानी बीस हो गया, बीस गुने सौ करेंगे तो दो हज़ार आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन ऐसा भी दे सकता है, अलग अलग समय के लिए अलग अलग दर देगा, तो अगर ब्याज देगा टोटल तो आपसे मूलधन पूछेगा, अगर मूलधन पहले वो प्रोवाइड करेगा तो आपसे टोटल ब्याज पूछेगा। तो पहले आपको आर टी परसेंट से देख लेना होगा टोटल आपको ब्याज कितना मिल रहा है, तो समय पर फोकस करना होता है। यहाँ एक बार और मैं बता दे रहा हूँ, छः वर्षों के बाद आठ परसेंट और नौ वर्ष में हिसाब करना है, तो छः वर्ष के बाद तीन वर्ष ही समय मिला आपको आठ परसेंट से, यही आठ तिरी का चौबीस है। वैसे यहाँ ये छः चौका चौबीस है, ठीक है, और यहाँ पर दो चौका सोलह है, यही तीन दर अलग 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 समय है और नौ वर्ष का हिसाब हो गया, यानी टोटल टाइम के लिए आपको हिसाब करना था। चलिए देखते हैं, एक व्यक्ति ने आठ हज़ार रुपया इस शर्त पर उधार दिया, यानी पहले ही आपको मूलधन दे दिया है, ठीक है, यानी अब की बार ब्याज पूछेगा, लेकिन ब्याज तो आर टी परसेंट से आपको टोटल क्लियर करना पड़ेगा। तो देखिए कह रहे इस शर्त पर दिया कि पहले पाँच वर्ष के लिए छः परसेंट, तो बताइए पहले पाँच वर्ष के लिए छः परसेंट, तो पाँच गुने छः क्या हुआ, तीस परसेंट हो गया। फिर कह रहे अगले तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट, तो अगले तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट, तो आठ तिरी का चौबीस हो गया। अब कह रहे हैं आठ वर्ष, इसके आठ वर्षों के लिए दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज लगेगा यदि वह बारह वर्षों के अंत में लौटाए। अब देखिए पाँच तीन आठ वर्ष हो गया है, अब आठ वर्ष बाद ही दस परसेंट पर दिया, अब बारह वर्ष में टोटल हिसाब ले लिया, तो आठ वर्ष के बाद उसको चार वर्ष समय मिलेगा जिस पर रेट क्या होगा दस परसेंट, यानी चार गुने दस यानी दस चौका चालीस परसेंट। अब मूलधन दिया है तो मूलधन का करके ऐसे निकाल देंगे, यानी देख सकते हैं तीस बीस पचास चालीस नब्बे चौरानवे परसेंट, यानी आठ हज़ार का चौरानवे परसेंट हम लोगों को निकाल देना है। वैसे ब्याज देता तो कहते ब्याज बराबर ब्याज एक परसेंट, उसके बाद हंड्रेड परसेंट निकालते, तो यहाँ काटेंगे तो अस्सी गुने चौरानवे हो गया, तो नौ आठ बहत्तर सौ, आठ चौका बत्तीस यानी तीन सौ बीस, तो बहत्तर सौ में तीन सौ बीस जोड़ेंगे तो पचहत्तर सौ क्या होगा बीस, यही हम लोगों को टोटल ब्याज मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी मूलधन दिया था, ब्याज का रेट समय दिया था, हम लोग टोटल ब्याज आर टी परसेंट में निकाल लिए, उसके बाद यहाँ पर वैल्यू फाइंड आउट कर दिए। चलिए एक दो क्वेश्चन और देखते हैं इस टाइप का। देखिए प्रथम चार वर्षों के लिए एक धनराशि पर ब्याज की दर, प्रथम चार वर्षों के लिए ब्याज की दर तीन प्रतिशत, अगले चार वर्षों के लिए पाँच प्रति वर्ष एवं आठ वर्षों से अधिक के लिए छः प्रति वर्ष, छः प्रतिशत प्रति वर्ष एवं कुल नौ वर्षों की अवधि में एकत्रित ब्याज आठ सौ सत्रह रुपया है। यानी टोटल ब्याज आठ सौ सत्रह है। कितना वर्ष में भाई? तो नौ वर्ष में, यानी नौ वर्ष तक कैसे हिसाब चला है रेट और समय के अनुसार हम लोग देख लेंगे। तो चलिए प्रथम चार वर्ष के लिए ब्याज क्या है तीन प्रतिशत, तो चार तिहाई क्या हो गया आपका बारह परसेंट। अब देखिए अगले चार वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत, तो क्या हो गया, पाँच चौका बीस प्रतिशत। अब कह रहे आठ वर्षों के बाद की अवधि, तो देखो यहाँ चार चार आठ वर्ष तो बीत चुका है, आठ वर्षों की बाद अवधि के लिए और नौ वर्ष में हिसाब होना, यानी समय मिलेगा एक वर्ष, और एक वर्ष के लिए यहाँ रेट यानी आठ वर्षों के बाद जो छः परसेंट रेट है वही एक साल मिलेगा, यानी यहाँ पर एक साल मिलेगा छः प्रतिशत वाला रेट, तो यहाँ से एक गुने छः, तो देखें टोटल ब्याज कितना हो गया, बीस बारह बत्तीस छः अड़तीस परसेंट, यानी अड़तीस परसेंट बराबर आठ सौ सत्रह, तो एक परसेंट बराबर आठ सौ सत्रह बटा अड़तीस गुना सौ कर लें। तो यहाँ देख सकते हैं काटे हम लोग तो उन्नीस से काट के देखा जाए, उन्नीस दूनी अड़तीस, यहाँ उन्नीस चौक छिहत्तर, उन्नीस चौक छिहत्तर हो गया तो छिहत्तर पाँच इक्यासी होता है, तो संतावन हुआ, यानी उन्नीस तिया संतावन। यहाँ से देख सकते हैं दो से ये कट जाएगा पचास बार में, यानी गुना करेंगे पचास गुने चालीस तो आपका दो हज़ार हो गया, डेढ़ सौ, यानी इक्कीस सौ पचास रुपया हम लोगों का मूलधन होगा, आंसर हो जाएगा। तो यहाँ बात आप समझ रहे हैं कि अलग अलग दर समय के लिए हम लोग यहाँ से आर टी परसेंट कैलकुलेट कर लेंगे और टोटल ब्याज दिया है तो टोटल ब्याज बराबर ब्याज हम करके तुरंत क्वेश्चन को बना लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यानी यहाँ देना है ध्यान आपको कि ब्याज बराबर ब्याज, ब्याज में कमी बराबर कमी, वृद्धि बराबर वृद्धि, योगफल बराबर योगफल, आर और टी परसेंट बस कैलकुलेट करके इक्वेट कर देना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रताप ने अरुण से कोई धनराशि साधारण ब्याज पर प्रथम तीन वर्षों के लिए बारह प्रतिशत, तो प्रथम तीन वर्षों के लिए बारह प्रतिशत यानी बारह तीन छत्तीस परसेंट हो गया। अगले पाँच वर्षों के लिए सोलह प्रतिशत, तो अगला पाँच वर्ष के लिए सोलह प्रतिशत, तो सोलह पचे क्या हुआ, अस्सी परसेंट हो गया। फिर कह रहा है आठ वर्षों के पश्चात कि समय अवधि के लिए बीस प्रतिशत, यानी दर तो बीस परसेंट है लेकिन कितना समय मिलेगा आगे देखेंगे। उधार ली गई यदि ग्यारह वर्षों के उपरांत, यानी हिसाब किताब ग्यारह वर्ष में हो रहा है, आठ वर्ष के बाद बीस परसेंट पे दिया तो यहाँ पाँच तीन आठ कंप्लीट हो चुका था, यानी आठ वर्ष के बाद ग्यारह वर्ष टोटल समय है तो तीन वर्ष टाइम मिला इसको बीस परसेंट पर ब्याज वसूलने के लिए, तो बीस तीन साठ। अब की बार देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन कर दिया है, पहले इसको जोड़ लीजिए, एक सौ छिहत्तर परसेंट हो गया। लेकिन देखिए क्वेश्चन कितना अच्छा कह रहा है, ग्यारह वर्षों के उपरांत ब्याज मूलधन से साठ अस्सी अधिक है, ब्याज मूलधन से साठ अस्सी अधिक है और यहाँ आया है एक सौ छिहत्तर परसेंट। तो आप ही बताइए कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट, तो ये कितना अधिक है? तो देखिए यहाँ एक सौ छिहत्तर है यानी मूलधन से छिहत्तर परसेंट अधिक है, और क्वेश्चन कह रहा है साठ अस्सी अधिक है, यानी आप कहेंगे अब छिहत्तर परसेंट बराबर साठ अस्सी, तो एक परसेंट बराबर साठ अस्सी बटा छिहत्तर गुना सौ। अब देखिए आठ छः का अड़तालीस, तो आठ से एक गुना करेंगे ना तो छः सौ आठ हो जाएगा, एगो जीरो रहेगा, अस्सी गुने सौ करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, आठ हज़ार आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये अच्छा क्वेश्चन है, पाँच सौ रुपये का दो वर्षों के लिए दो भिन्न बैंकों से प्राप्त ब्याज का अंतर ढाई रुपया है, तो ब्याज की दरों का अंतर बताएं। तो देखिए ब्याज के दरों का अंतर पूछा है, यानी रेट यहाँ अलग अलग है, तो ब्याज का अंतर दिया है तो आप आराम से देखिए बेसिक से बनाइए, S I one minus S I two बराबर ढाई रुपया है, और ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, पी गुने आर गुने टी बटा सौ, तो बेसिक से बन जाएगा, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए मूलधन गुने आर वन, और फिर क्या है टाइम आपका टी दो है बटा सौ माइनस मूलधन वही है, समय वही है, केवल दर अलग है, गुने दो बटा सौ बराबर ढाई रुपया। तब यहाँ से देख सकते हैं आपको फायदे क्या मिलेंगे, ये दो जीरो से दो जीरो, यहाँ दो जीरो से दो जीरो, अब यहाँ देखिए दस यहाँ पर हो रहा है तो दस आर वन माइनस दस are to, तो दस कॉमन हो जाएगा, तो R one minus R two बराबर ढाई हो गया। अब यहाँ से R one minus R two दरों का अंतर ही पूछा है, तो ढाई बटा क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। यानी आप देख सकते हैं कि अगर इसको करें तो दो डेसिमल पहले से थे, एक और डेसिमल जाएगा तो दशमलव दो पाँच हो जाएगा। यानी इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं, डेसिमल को भी आप परसेंट में बदल सकते हैं, तो वन बाई फोर करके भी जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को दिया हुआ है, छब्बीस सौ पैंसठ रुपये की धनराशि को दो भागों में उधार इस प्रकार दिया गया कि प्रथम भाग पर तीन प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से आठ वर्ष में अर्जित ब्याज द्वितीय भाग पर पाँच प्रतिशत की दर से तीन वर्ष में अर्जित ब्याज के बराबर है। यानी यहाँ पर ब्याज बराबर ब्याज कह रहा है। तो देखिए दो भाग, एक को एक्स कर दीजिए, दूसरे को वाई कर दीजिए, और ब्याज कैसे मिलता है, मूलधन का आर टी परसेंट। तो यहाँ से देखिए पहला जो है उधार दिया गया है प्रथम भाग पर तीन प्रतिशत की दर से आठ वर्ष के लिए, तो आठ तिरी का चौबीस परसेंट, यानी पहले धन का चौबीस परसेंट मिला। द्वितीय भाग पर पाँच प्रतिशत की दर से तीन वर्ष के लिए, यानी वाई का पंक्ति आई पंद्रह परसेंट, यानी आर गुने टी परसेंट। तो अब देखिए परसेंट से परसेंट कटा, ये तीन से काट दीजिए, तीन आठ है, ठीक है, तीन पच्चीस, यानी आठ एक्स बराबर फाइव वाई हुआ। रेशियो वाला मेथड यहाँ लगा देंगे तो पाँच बटा आठ हो गया, एक्स बटा वाई पाँच बटा आठ हो गया। ये टोटल धन हो जाएगा एक्स प्लस वाई कितना के बराबर, छब्बीस सौ पैंसठ के बराबर, यानी तेरह आठ पाँच तेरह अंश बराबर तेरह अंश बराबर छब्बीस पैंसठ। तो एक अंश निकाल लेंगे, एक अंश देखिए तेरह दूनी छब्बीस और तेरह पचे पैंसठ, एक अंश बराबर दो सौ पाँच हुआ। अब पूछे इसका तो पाँच गुने दो सौ पाँच, इसका पूछे तो आठ गुने दो सौ पाँच, इस तरीके से हम लोग गुना करके निकाल सकते हैं। तो देख सकते हैं आराम से ये क्वेश्चन हम लोगों का बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीस रुपये की राशि को दो भागों में इस प्रकार विभक्त करें कि पहले भाग पर पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर छः पूर्णांक एक बटा चार प्रतिशत की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज बराबर है, तो राशियां बताएं। तो अभी जो क्वेश्चन पिछला वाला है वैसे ही है, ब्याज बराबर ब्याज, तो ब्याज क्या है, मूलधन का आर टी परसेंट, तो एक को एक्स मान लीजिए दूसरे को वाई। बहुत जगह क्या होता है, एक को एक्स लोग मान लेंगे दूसरे को छत्तीस सौ माइनस एक्स मान लेंगे, वैसे भी बनेगा, लेकिन एक्स वाई मानिए, फटाक अनुपात वाला मेथड लगा के बना दीजिए। आर टी परसेंट यानी दर समय पहले भाग पर क्या है, पंक्ति आई पंद्रह परसेंट, और दूसरे भाग पर देखिए छः पूर्णांक एक बटा चार, तो छः चौका चौबीस एक पच्चीस बटा चार दर है, और टाइम है चार वर्ष, तो ऐसे ही ना लिखेंगे, तो चार से चार कट गया, परसेंट से परसेंट कट गया, ये देखें पाँच तिहाई पंद्रह पचास पच्चीस, यानी एक्स बटा वाई हो जाएगा पाँच बटा तीन, और टोटल धन है छत्तीस सौ, यानी कहेंगे टोटल बराबर टोटल, यानी पाँच तीन आठ अंश बराबर छत्तीस सौ। तो अब क्या करेंगे, एक अंश बराबर निकाल देंगे, तो देखिए एक अंश बराबर हो जाएगा छत्तीस सौ बटा आठ, तो चलेगा तो आठ चौका बत्तीस, चालीस आठ पचे यानी साढ़े चार सौ हुआ। तो पूछे कि पहला धन बताइए, तो पाँच गुना साढ़े चार सौ यानी दो हज़ार और ढाई सौ यानी बाईस सौ पचास हो गया। यहाँ चार सौ पचास से गुना करेंगे, चार तिहाई बारह डेढ़ सौ यानी तेरह सौ पचास हो गया। देख सकते हैं बाईस तेरह पैंतीस और पचास पचास एक, ठीक है। तो इस तरीके से छत्तीस सौ हम लोगों का हो जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है, बड़े अच्छे ढंग से बनेगा। आप इन सब चीज़ों को देखें, फोकस करें और आपका एग्जाम बेहतर होगा। देखिए आठ सौ रुपये की धनराशि यानी मूलधन आठ सौ है। देखिए बहुत अच्छे ढंग से ये जुबानी बन जाता है, without using the pen you can solve the question. लेकिन यहाँ समझ लीजिए कि how to handle the question. तो पी आठ सौ रुपया है, कह रहा है तीन वर्ष में दर वही रहेगा जो पहले है, साधारण ब्याज से नौ सौ बीस रुपये हो जाती है। तो मैं बार बार क्या कह रहा हूँ, कोई धन कुछ हो जाता है उसे मिश्र धन कहते हैं, किसी धन पर कुछ प्राप्त होता है वो ब्याज होता है। कह रहा है यदि दर तीन परसेंट बढ़ा दें, ठीक है, दर तीन परसेंट बढ़ा दें तो बताइए कि अवधि में वह राशि कितनी हो जाएगी, यानी नया वाला मिश्र धन बताइए। तो देखिए एक तरीका है कि पुरानका दर निकालिए, नया इंक्रीजमेंट दर में करे तो बढ़ाइए, अगर घटाया हो तो घटाइए और ब्याज निकालिए और फिर जोड़िए। लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इसको कैसे बना लें कि अगर दर बढ़ा है या घटा है तो देख लीजिए उतने समय में कितना ब्याज अधिक मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ब्याज आर टी परसेंट होता है, किसका आर टी परसेंट, तो मूलधन का आर टी परसेंट, यानी यहाँ कह रहे हैं दर तीन परसेंट बढ़ा दो। तो अब देखिए तीन परसेंट हम अगर दर यहाँ बढ़ा देंगे तो तितिरी का नौ परसेंट हमको आर टी परसेंट हुआ, किसका नौ परसेंट ब्याज मिलेगा, तो आठ सौ का नौ परसेंट, आठ सौ का नौ परसेंट बहत्तर रुपया मिलेगा। तो अगर दर बढ़ा है तो बहत्तर रुपया में जोड़ देंगे। अगर ये कहता दर अगर घटा है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर मूलधन का आर टी परसेंट निकाल के इस मिश्रधन में से घटा लेते, नहीं बहत्तर घटा लेते। फॉर एग्जाम्पल कह देता समय चार है या दर दो परसेंट घटा दिए हैं, तो चार दूनी हम क्या करते आठ परसेंट घटाना है तो आठ हज़ार आठ सौ का आठ परसेंट चौंसठ, यानी हम लोग नौ सौ बीस में से चौंसठ घटा लेते हैं, यानी पुराना वाला जो मिश्रधन होगा उसमें से घटा लेंगे। कब, जब रेट एजा घटाएगा तब।
ठीक है, अगर रेट बढ़ाएगा तो आप ब्याज निकाल कर यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा। तो देख लीजिए ये नौ सौ बानवे रुपया नया वाला मिश्रधन हो गया। इस तरीके से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन देख लिए। एक दो क्लास में और बहुत ही अच्छा वाला क्वेश्चन जो है इस चैप्टर का समाप्त हो जाएगा। Thanks for watching.